यहरा एक्सेलेंसी चैंचलर सोच दोनों देशों के डेलिगेट्स मेडिया के साथियों गुटन टाग नमस्कार मैं मेरे मित्र चांचलर सोर्ज और उनके डेलिगेशन का भारत में स्वागत करता हूँ चांचलर सोर्ज कई वर्षों बात भारत का दोरा कर रहे हैं दोहजार बारा में उनकी भारत यात्रा हैंबर के किसी भी मेर की पहली भारत यात्रा थी परस्ट है कि उन्होंने भारत जर्मनी संबंधों की संभावनाओं को बहुत पहले ही समझ लिया था पिछली बार्ष हमारी तीन बैटके हुई और हर बार हमारी चर्चाओं में उनकी इस दिर्द्रष्टी और वीजन से हमारे द्वीपक्ष्य समंधों को एक नई गती और उर्जा मिली है आज की बैटक में भी हमने सभी महत्वपूर्ण द्वीपक्ष्य मुद्धों तदक शेत्रिय यह मंतराष्टी विश्यों पर विश्तार पुर्वक्चर्चा की फ्रेंट्स भारत और जन्मरी के मजबुत सम्मन साजहां लोकतांत्रिक मुल्यों और एक दुसरे के हीतों की डीप अंडरस्टैनिंग पर आधारीत है दोनों देशों के बीच स्कृतिक एवाम आर्थिक आजान प्रदान का भी लंबा इतियास रहा है विश्व की दो बड़ी लोकतांत्रिक अर्थ विवस्ताओं के बीच बढ़ता सहयोग दोनों देशों की जन्ता के लिए तो लाबकारी है ही आज के तनाव ग्रस्त विश्व में इससे एक सकारात्मक संदेश भी जाता है जर्मनी यूरोप में हमारा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टर होने के साथ भारत में निवेश का भी महत्वकुन स्रोत है आज मेकिन इंडिया और आत्मन निर्वर भारत अभ्यान की वेज़े से भारत में सभी सेक्टर्स में नए अवसर खुल रहे हैं इन अवसरों के प्रती जर्मनी की रूची से हम उत्साहित है चांसरर सोर्ज के साथ आज आया हुआ बिद्नेस डेलिगेशन और भारतिय बिद्नेस लेडर्स के बीच एक सफल बैटक हुई और कुछ अच्छे एग्रिमेंट भी बड़े महत्वकुन एग्रिमेंट भी हुए डिजिटल ट्रांस्फर्मेशन, फिंटेक, आईटी, टेलिकॉम और सप्लाई चेंज के डाइवर्सिफिकेशन जैसे विश्यों पर हमें दोनों देशों के प्रमुक इंडस्ट्री लिडर्स के उप्योगी विचार और सुझाव भी सुनने को मिलें प्रेंट्स, भारत और जर्मनी, ट्राइंगुल और डेवलप्मेंट कोर्परेशन के तहद, कोर्परेशन के तहद, तीसरे देशों के विकास के लिए आपसी सहयोग बढ़ा रहे हैं पिछले कुछ वर्सों में हमारे बीच पीपल टू पीपल संबन भी सद्रड हुए हैं पिछले वर्स दिसंबर में किये गए माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टर्शिप अगरिमेंट उससे ये संबन और भी गहरे होंगे बदलते समय की आवश्चताओं के अनुसार हम अपने समंधों में नए और आधुनिक पहलू भी जोड रहे हैं पिछले वर्ष मेरी जर्मनी की आत्रा के दोरान हमने ग्रीन एंड सस्टेनेबल डेवलिप्मेंट पार्टर्शिप की घोश्टा की थी इसके माध्यम से हम क्लाइमेट एक्षन और सस्टेनेबल डेवलिप्मेंट गोल के इक्षेतर में भी सईयोग बढ़ा रहे हैं रिन्यूबल एनरजी ग्रीन हाइडरोजन और बायो फ्यूर्ट जैसे इक्षेतरों में भी हमने साथ काम करने का निर्णे किया प्रेंट सिक्यूरिटी और डिफेंस कोपरेशन हमारी स्ट्रेजिक पार्टरशिप को ला एक महत्वपन स्थम्ब बन चुकता है इक्षेतर में हमारी अंटेप्ट पोटेंशिल को पुरी तह रियलाइज करने के लिए हम साथ मिलकर प्रयास करते रहेंगे आतंगवात और अलगावात के खिलाब लड़ाई में भारत और जर्मनी के बीच सक्रिय सहयोग है दोनों देश इस बात पर भी सहमत है कि क्रॉस बॉर्डर टर्रिजम को समाप्त करने के लिए ठोस कारेवाई आवश्यक है प्रेंट्स कोवीड महमारी और युक्रेन संगर्स के प्रभाव पूरे विश्व पर पड़े हैं विकासिल देशों पर इनका विशेश रुप से नकारात्मक प्रभाव रहा है हमने इस बारे में अपनी साजा चिंता व्यक्त की हम सहमेत है कि इन समस्याओं का समाहदा सयुक्त प्रयासों से ही संबव है भारत की G20 के देश्टा में भी हम इस बात पर बल दे रहे हैं युक्रेन के घटनाक्रम के शुरुवात से ही भारत ने डायलोग और डिप्लोमेशी के माद्यम से इस विवात को सुलजाने पर जोर दिया है भारत किसी भी शांती प्रक्रिया में योगदान देने के लिए तयार है हमने इस बात पर भी सहमती दोराई कि वैश्विक वास्तिक्ताओं को महतर तरीके से दर्शाने के लिए मल्टी लेटर इंस्टिटूशन्स में सुधार आवश्चक है UN Security Council में सुधार लाने के लिए G4 के अंतरगत हमारी सक्रिय भागेदारी से यस पस्ट है एक्सलेंसी सभी देशवाश्यों की तरफ से मैं एक बार फिर आपका और आपके डेलिगेशन का भारत में स्वागत करता हूँ इस वर सितंबर में भारत में आयोजित G20 समीट के लिए हमें आपका फिर से स्वागत करने का आउसर मिलेगा आपके इस भारत यात्रा और आज के हमारी उक्यों की चर्चा के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद